Welcome to this new lesson. तो ये जो लेसन होगा लेसन होगा हमारा, इसमें हम इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करेंगे Madhya Pradesh history art and culture से रिलेटेड। तो बेसिकली इस लेसन का फंडा यह है कि MP history art and culture काफ़ी वास्ट सिलेबस है, काफ़ी सारे फैक्ट्स हमको पढ़ने होते हैं। तो ये जो लेसन है, इसमें लेसन में क्या किया मैंने, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, जो डिफरेंट टेस्ट सीरीज से जो क्वेश्चंस हैं और जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, सिर्फ उनको लिया है। तो I would, मैं आपको बोलूँगा कि आप पूरा लेसन पढ़ो उसको, बट ये आप देख लोगे तो एग्जाम के लिए आपके लिए थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी। ठीक है, शुरू करते हैं। तो यहाँ पे कुछ फैक्ट्स ऐसे होंगे जिनके, जिनका मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताऊँगा, कुछ फैक्ट्स ऐसे होंगे जो आपको सीधे सीधे मगअप करने हैं, तो आप एक दो बार सुनोगे तो आपको याद हो जाएगा। तो शुरू करते हैं हमारा पहला फैक्ट। तो ये पहला फैक्ट है कि मध्य प्रदेश फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है। तो जो मध्य प्रदेश फेस्टिवल है आपका वो वन सेकेंड, हाँ, दिल्ली में मनाया जाता है। ठीक है, कालिदास फेस्टिवल किसके द्वारा शुरू किया गया? तो पंडित सूर्य नारायण व्यास। ठीक है, अगर ये क्वेश्चन आए आपको कि कालिदास एकेडमी कहाँ पे है, तो कालिदास एकेडमी उज्जैन में है। और कौन से ईयर में बनी थी? तो वो बनी थी 1978। कहीं कहीं आपको 77 मिल-, लिखा हुआ मिलेगा, बट वेबसाइट पे इनकी कालिदास एकेडमी की वेबसाइट पे 1978 लिखा हुआ है। थर्ड फैक्ट है हमारा कि खजुराहो फेस्टिवल जो है वो 1976 में शुरू हुआ। कौन इसको करवाता है? मध्य प्रदेश जो आर्ट काउंसिल है वो करवाती है। ठीक है, तो ध्यान रखना खजुराहो फेस्टिवल जो होता है आपका वो फरवरी के महीने में मनाया जाता है। ठीक है, 2 या 3 दिन फेस्टिवल चलता है ये। मध्य प्रदेश आर्ट काउंसिल बनी थी 1952 में। जू रॉक शेल्टर आपका कहाँ पे है? तो रायसेन भीमबेटका। भीमबेटका जो है आपका लार्जेस्ट रॉक शेल्टर है और इसकी जो भीमबेटका की डिस्कवरी की थी डॉक्टर वाकड़कर ने की थी इन the year 1957। Next जो आपका है फैक्ट कि लक्ष्मण टेम्पल किसने बनवाया? तो लक्ष्मण टेम्पल और ये विश्वनाथ टेम्पल, ये दोनों ही टेम्पल हैं आपके खजुराहो में। और इनको लक्ष्मण टेम्पल को बनाया है यशोवर्मन ने, थोड़ी सी स्पेलिंग मिस्टेक है, और विश्वनाथ टेम्पल जो है वो धंगदेव ने बनाया है। इसी तरह से खजुराहो में टेम्पल है जिसको हम बोलते हैं कंडारिया महादेव, तो वो कंडारिया महादेव जो टेम्पल है वो बनाया है आपका किसने? विद्याधर ने। तो तीन टेम्पल हमको याद रखने हैं। लक्ष्मण टेम्पल जो बनाया है यशोवर्मन ने, इसको चतुर्भुज टेम्पल भी बोलते हैं। विश्वनाथ टेम्पल धंगदेव ने बनाया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका कि जो एक फोर्ट बादशाही किला है जो है बुरहानपुर में, उसमें जो डिफेंस वॉल को हम बोलते हैं दीवार ए बंदोबस्त। ठीक है, अच्छा अगला फैक्ट है आपका कि जो अटेर का किला है वो कहाँ है? तो अटेर का किला भिंड में है और ये खूनी दरवाज़ा यहाँ पे है, वो बड़ा फेमस है। जो एट्थ फैक्ट है हमारा कि अब्दुल रहीम खाना खां का इंस्क्रिप्शन हमें कहाँ देखने को मिलता है? तो बादशाही फोर्ट बुरहानपुर में देखने को मिलता है। नाइन्थ फैक्ट, छत्रसाल म्यूजियम कहाँ पे है? तो छत्रसाल म्यूजियम जो है आपका वो छतरपुर में है। ठीक है, अच्छा अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछेगा कि बाजीराव फर्स्ट किसके अडॉप्टेड सन थे, तो वो आंसर आएगा छत्रसाल। अगला फैक्ट है हमारा साकेत म्यूजियम कहाँ पे है? तो ओरछा में है, जो कि पेंटिंग्स के लिए फेमस है। Saket museum Orchha famous for paintings. Golghar museum कहाँ पे है? तो वो भोपाल में है। अगला फैक्ट, महाराजा छत्रसाल की छतरी कहाँ पे है? तो वो छतरपुर में है। और किसने बनाई? तो वो बनाई थी बाजीराव फर्स्ट ने। तो बाजीराव फर्स्ट इनके एडॉप्टेड सन थे।
कमलापति जो महारानी कमलापति की छतरी सेनोटेप कहाँ पे है? तो वो भी छतरपुर में है। बलदेव जी टेंपल कहाँ पे है? पन्ना में है, ठीक है। अच्छा, कुंडेश्वर महादेव टेंपल कहाँ पे है? तो ध्यान रखना ये कि जमदार रिवर है जो कि टीकमगढ़ में बहती है, तो उसके किनारे पे ये कुंडेश्वर महादेव टेंपल है। रीवा फोर्ट जो है आपका वो दो नदियों के बैंक पे है, बिछिया और बीहर रिवर जहाँ मिलती है वहाँ पे रीवा फोर्ट बना हुआ है। तानसेन जो है आपका, उनका असली नाम था राम तनु पांडे, तो उनको जो तानसेन का टाइटल था वो किसने दिया था? अकबर ने दिया था। मेहर बैंड जो है आपका मेहर जगह है सतना में, वो किससे रिलेटेड है? बाबा अलाउद्दीन खान से रिलेटेड है। अच्छा, एक देवगढ़ स्टेट थी, देवगढ़ स्टेट कहाँ पे थी आपकी? ये जो छिंदवाड़ा इधर है, ये देवगढ़ स्टेट यहाँ पे थी। तो यहाँ का जो पहला किंग था उसका नाम था जतबा, ठीक। अच्छा, एक ये बुक है राजा चक्रधर की, तो राजा चक्रधर छत्तीसगढ़ में एक प्रिंसली स्टेट होती थी, वहाँ पे ये राजा थे राजा चक्रधर। तो ये म्यूज़िक बहुत जानते थे और उन्होंने काफ़ी म्यूज़िक से रिलेटेड बुक्स भी लिखी हैं। तो इनकी एक बुक थी नर्तन सर्वस्वना, तो वो इनकी एक बुक थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका कि उस्ताद हाफिज़ अली खान किससे रिलेटेड हैं? तो वो आपके सरोद से रिलेटेड हैं, ग्वालियर घराने से ये रिलेटेड है, ठीक है। उस्ताद हाफिज़ अली खान इनके बेटे थे, बेटे हैं, बेटे थे उस्ताद अमजद अली खान। अगला है आपका कि मोहम्मद बिन तुगलक ने चंदेरी का एडमिन किसे अपॉइंट किया? तो आंसर आएगा आपका जौलिक खान। मोहम्मद बिन तुगलक ने धार का किला भी बनवाया था और एक भाटियागढ़ इंस्क्रिप्शन है दमोह में, वो भी मोहम्मद बिन तुगलक से रिलेटेड है। अगला है कि संगीत लहरी जो टेक्स्ट है वो किसने लिखा है? तो शंकराचार्य ने लिखा है। अगला है कि गंधर्व कॉलेज एट ग्वालियर की स्थापना किसने की? तो कृष्णराव पंडित ने 1914 में की। इनके पिताजी थे फादर शंकर राव पंडित, तो वो उनकी जो मेमोरी में उन्होंने गंधर्व कॉलेज ग्वालियर बनाया। गुजरी पैलेस किसने बनाया? तो राजा मान सिंह ने बनाया गुजरी पैलेस, ठीक है। अमीर सदरा ये किससे रिलेटेड है? तो ये अमीर सदर जो था वो रेवेन्यू ऑफिसर होता था मालवा सल्तनत में। मालवा सल्तनत दिलावर खान गौरी ने 1401 में बनाई थी, जिस टाइम मुगल दिल्ली सल्तनत पे बैठे थे फिरोज शाह तुगलक। कौन से राजा थे जो कि फर्स्ट बैटल ऑफ पानीमत पानीपत में जिनकी डेथ हुई थी? तो वो थे राजा विक्रमादित्य। इंसाइक्लोपीडिया ऑफ कथक किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है मुजर वर्ना पुष्कर को। किसने राष्ट्रकूटास को हराया था और कलिंजर का फोर्ट जीता था? तो वो थे राजा यशोवर्मन, चंदेल डायनेस्टी के किंग थे। इनके बाद जो राजा आए थे वो थे धंगदेव, जिन्होंने कैपिटल को जो है शिफ्ट किया था। अच्छा, बाल कृष्ण राव आपटेकर, उनका एक और नाम क्या है? तो राजा भैया पूछ वाले। ये एक म्यूजिशियन थे जो ग्वालियर घराने से रिलेटेड थे, ठीक है। उस्ताद आमिर खान जो है इंदौर से रिलेटेड है, इनका जन्म हुआ था 1913 में, कहीं कहीं 1914 भी लिखा है, तो 13 14 दोनों ऑप्शन में नहीं आएंगे।
अच्छा, मुगलों ने नागपुर पे जब अटैक किया तो उस टाइम देवगढ़ जो आपको मैंने बताई थी, जो छिंदवाड़ा में जो प्रिंसली स्टेट थी, वहाँ पे कौन सा राजा बैठा था? तो राजा बैठा था आपका कोकशाह, ठीक है। पंडित कार्तिक, कार्तिक राम किसके, किस किंग के अंडर थे, किस किंग के पेट्रोनेज में थे? तो जो पंडित कार्तिक राम थे वो राजा चक्रधर के पेट्रोनेज में थे। कौन सा चंदेल रूलर था जिसने अपना कैपिटल कलिंजर से खजुराहो शिफ्ट किया? समझ लो, कलिंजर से खजुराहो को शिफ्ट किया, तो वो था राजा धंगदेव। जो अलाउद्दीन खिलजी था उसने जब मालवा में अटैक किया 1305 में, तो वहाँ पे वो किसको छोड़ के गया एज एन इक्तेदार? तो आइन उल मुल्क को वो छोड़ के गया था, ठीक है। अच्छा, सेनिया बंगश घराना जो है आपका वो ग्वालियर घराने घराना है, और यहाँ पे जो रिलेटेड हैं अमजद अली खान जो सन ऑफ हाफिज़ अली खान, इससे रिलेटेड हैं। अच्छा, कौन है जिन्होंने कथक में डॉक्टरेट ली थी? तो वो हैं आपके पुरु ददीच, जिनको कथक डांस में डॉक्टरेट मिली थी, बहुत बड़ी बात है। जब इल्तुतमिश ने अटैक किया था मालवा पे, तो उस टाइम कौन परमार रूलर मालवा का जो रूलर था कौन था? तो देवपाल जो है परमार, परमार रूलर था मालवा का, जिस टाइम इल्तुतमिश ने मालवा पे अटैक किया था। आप मुझे ये बताइएगा कि इल्तुतमिश ने महाकाल मंदिर पे भी अटैक किया था, वो मुझ-, मुझे बस उसका ईयर बता दीजिए कि कौन से ईयर में किया था। चाहे मंदक्रांता क्या होता है, तो ध्यान रखना मंदक्रांता एक संस्कृत की जो पोइट्री होती है उसमें कुछ एक स्टाइल होती है जिसको मंदक्रांता कहा जाता है। तो ये कोई रचना नहीं है, कोई कंपोजिशन नहीं है, it is just an एक संस्कृत की पोइट्री में एक, एक स्टाइल होती है। बलबन, ये जो गियासुद्दीन बलबन से स्लेव डायनेस्टी का जो किंग था, उसने कलिंजर के फोर्ट पे आ, हमला किया था, तो वो किसके अंडर में किया था, मतलब कौन था उसका सेनापति? तो वो कौन था? उलुग खान था। अच्छा, भरतहारी तो छे भरतहारी ये राजा विक्रमादित्य के भाई बताए जाते हैं, जिन्होंने तीन शतक लिखे हैं, श्रृंगार शतक, नीति शतक और एक और है एक और शतक है इनका। तो वो किसके डिसाइपल थे? तो गुरु गोरखनाथ के डिसाइपल थे। अगला है आपका कि एक बघेली किंग थे अनिरुद्ध, तो ये जब माइनर थे तो इन, इनका जो गार्डियन किसे अपॉइंट किया गया था, तो वो थे कंधार बेनी हजूर, ठीक है। कंधार बेनी हजूर को अनिरुद्ध एक बघेली किंग थे, उनका जो है गार्डियन अपॉइंट किया गया था। मतलब रूल अनिरुद्ध करते थे, पर किसके अंडर में करते थे? कांधार बेनी हजूर के। अगला क्वेश्चन है आपका कि मिल्टन, इंडियन मिल्टन किसको कहा जाता है? तो भवभूति को कहा जाता है। भवभूति की एक रचना है मालती माधव, एक रचना है इनकी उत्तम रामचरित्र, और एक है आपकी महावीर चरित्रम। इनको इंडियन मिल्टन कहा जाता है। अगला है आपका कि अलो, अलाउद्दीन ने कंदेश पे कब हमला किया था? तो वो जब नीचे साउथ जा रहा था, देवगिरी, देवगिरी जो उसका कैंपेन था, जब नीचे साउथ जा रहा था तो उसने कांदेश बुरहानपुर पे भी इन्वेड किया था। अच्छा, हरमंद कोका, ये सबसे आईएमपी फैक्ट है। हरमंद कोका जो है वो कौन से डायनेस्टी का कमांडर था? तो हरमंद कोका परमार डायनेस्टी का कमांडर था। भाटियागढ़ इंस्क्रिप्शन जो दमोह में है वो किस, किससे रिलेटेड है? तो ध्यान रखना ये गियासुद्दीन तुगलक से भी रिलेटेड है और मोहम्मद बिन तुगलक से भी रिलेटेड है।
रामचंद्र का रसिक प्रिया किसने लिखी? तो केशव दास ने लिखी है। केशव दास समझ लो ओरछा के कवि थे ये, और ये रीति काल के कवि थे। रीति काल के कवि क्या होते हैं कि इनके टाइम में जो कविताएं लिखी जाती थी उससे अलग हटके इन्होंने कुछ लिखा था, तो जो अलग हटके लिखते हैं उनको रीति काल के कवि बोलते हैं, बेसिक बता रहा हूँ। तो रसिक प्रिया और रामचंद्रिका इनकी रचनाएं थी। राम रसायन किसकी रचना थी? पद्माकर की, कवि पद्माकर। आलाखंड जगनीक ने जो लिखा था वो कौन से सन में लिखा था? तो 1230 में लिखा था। रसिक मित्र जो थी ब्रज भाषा में वो किसका, किसकी पहली रचना थी? तो माखनलाल चतुर्वेदी की पहली रचना थी। माखनलाल चतुर्वेदी की एक रचना और भी है, पुष्प की अभिलाषा, हिम तरंगिनी, हिम किरीटनी। इनको पहला साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था 1955 में। अहिल्याबाई होलकर की छतरी कहाँ पे है? तो महेश्वर में है। फिरोज शाह तुगलक के टाइम में चंबल का रूलर कौन था? तो देववर्मा था। दिलावर खान जो जिसने मालवा सल्तनत की स्थापना की थी 1401 में, उसके और नाम कौन से थे? तो आमीन खान और हुसैन खान। दिलावर खान का लड़का था होशंग शाह, ठीक है, जिसको अल्प खान भी कहा जाता था। मेहर फोर्ट की स्थापना किसने की थी? तो ये भेड़ी चंद, भेड़चंद एक राजा था, बाघेली किंग, उसने मेहर फोर्ट बनाया था सतना में। कौन सा रूलर था जो जिसने अपनी बुंदेला रूलर जिसने अपनी कैपिटल ओरछा से तहरी टीकमगढ़ शिफ्ट की थी? तो वो था विक्रमजीत सिंह, ठीक है। अच्छा, नवी नई कविता का संघर्ष क्या है? तो ध्यान रखना, नई कविता का संघर्ष एक ऐसे है जो कि किसने किसने लिखा था? मुक्तिबोध, जो गजानन माधव मुक्तिबोध है, उन्होंने लिखा था। गजानन माधव मुक्तिबोध सृजन पीठ जो है आपकी सागर में है, हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी में। इनकी एक रचना और फेमस है, चांद का मुंह टेढ़ा। अच्छा, ओरछा जब प्रिंसली स्टेट ऑफ ओरछा और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में एक ट्रीटी साइन हुई थी 1812 में, तो उस टाइम ओरछा का रूलर कौन था? दक्कन लाल। और ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से वो किसने ट्रीटी साइन की थी? तो जॉन वॉकर ने की थी। गेटवे ऑफ मालवा किसे कहा जाता है? चंदेरी को कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, इस तरह से Gibraltar of India Gwalior fort को कहा जाता है। तो ये हमारे फैक्ट थे, आगे भी और हम इस तरह से फैक्ट डिस्कस करते रहेंगे। आप बताइएगा आपको ये लेसन कैसा लगा। Thank you so much.